नमस्का और मैं कीर्टी और आप देख रहे हैं जल संदेश टाइम तो प्रदेश के विधान सबाच नौ में योगी के बुल्डोजर ने काफी सुर्खिया बटोडी थी यतना ही नहीं चुनावी नतीजों के बाद भी उनका ये बुल्डोजर खूब चल रहा है लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि ये बुल्डोजर फाक्ट एक शादी में भी देखने को मिला आप कहेंगे कि कैसे तो जानने के लिए देखी हमारी ये खास रिपोर्ट यूं तो नव विवाहित जोडों को सभी उपहार में कपड़े पैसे जेवर इत्यादी देते हैं लेकिन यूपी के प्रयाग राज में सामूहिक विवाह समारों में हमें बेहद ही अलग चीज़ देखने को मिली दुला और दुलहन को बाकी उपहार के साथ सिंबल के तोर पर बुल्डोजर दिया गया वहीं सनों के उपहार पर क्या कहा दुले ने आप भी देखिए अब जरा एक और दुले राजा को सुनिये बुल्डोजर गिफ्ट पर उनका क्या कहना है इसके साथ ही इस सामुहिक विवाह समारो में गिफ्ट के तौर पर बुल्डोजर क्यों दिया इसका जवाब भी आयो उजक ने दिया जोडों का विवाह हुआ और वैसे तो बहुत सारे उपहार की वस्तुवे दी गई है लेकिन मुख्य तोर पे बाबा का बुल्डोजर भी यहाँ पे उपहार तोर पे सभी जोडों को दिया गया है जी वजए के वजए देखे समाज में एक अच्छी चवी आज भारतियंता पार्टी की बन रही हिंदुतु का रुजहान लोगों के दिल में बढ़ रहा यह हमारे लिए बहुत गौरों की बात है इन चीजों को देख करके समाज सेवा तो हम लगातार से करते चले आ रहे हैं कई वर्सों से लगबग दस्वा साल है इस बार हम लगातार सामोहिक विवा करा रहे हैं लेकिन इस बार कुछ नया कुछ अलग करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे बुल्डूजर बाबा का अब आपके मन में जरूर सवाल उठ रहे होंगे कि आखिरकार इस अनोखिक गिफ्ट देने के पीछे वजह क्या रही तो यहां की मेयर और क्याबिनेट मंत्री नंद कोपाल गुपता की पतनी अभिलाशा गुपता नंदी का कहना है कि जिस तरह योगी सरकार ने माफियाओ के गलत कामों को बुल्डोजर से उखाड फेका है उसी तरह नए नवेले विवाहिक जीवन में इस कारिक्रम में मुख्य अतिती के तौर पर आई प्रयागराज की मेयर अभिलाशा नंदी ने इस मिनी बुल्डोजर के महत्व को समझाते हुए कहा कि यह मिनी बुल्डोजर विवाहिक दंपतियों के जीवन में आने वाले परिशानियों को दूर उखाड फेकेगा योगी का यह बुल्डोजर पहले तो राजनीती और रोड पर ही देखा जाता था लेकिन अब यह शादियों तक पहुत चुका है अब ऐसे कारिक्रमों में बुल्डोजर को देख कर तो यही लगता है कि बाबा का यह बुल्डोजर अब हर जगा देखने को मिलेगा फिलाल के बसता ही तमाम ऐसी ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए जनसरदेश टाइम्स